गुड मॉर्निंग, मैं फ़रज़ाना बात कर रही हूँ Flipkart से। बताइए आपकी मैं किस प्रकार से सहायता कर सकती हूँ? हमने हाल ही में
हेलो दोस्तों, आप लोग Flipkart customer care के पास कॉल लगाने के लिए जा रहे हैं तो आप लोगों को कॉल नहीं लग रहा है और आपके पास जो नंबर है उस पर कोई भी तरह का रिस्पांस भी नहीं मिल रहा है Flipkart की तरफ से। तो इस वीडियो में आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि Flipkart customer care से डायरेक्टली बात कैसे करेंगे और ओनली दो सेकंड के अंदर आपसे बात हो जाएगा। तो सिर्फ इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे Flipkart customer care से बात करेंगे। तो उससे पहले आप लोगों से छोटी सा रिक्वेस्ट है कि हमारा वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको Flipkart ऐप को सबसे पहले प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना है और आपको लॉगिन कर लेना है अपना मोबाइल नंबर से। उसके बाद आपको Flipkart को ओपन कर लीजिएगा, क्योंकि इसी से आपको जो है Flipkart customer care से डायरेक्टली बात होगा। तो यहाँ पर आपको Flipkart को ऐप को ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको जो है इस वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर अकाउंट वाला सेक्शन जो दिख रहा है जिसपे, उसके बाद ऊपर आना है। ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पर ऑर्डर का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पर आपको my order भी लिख के आ सकता है, तो आपको उसी पर क्लिक करना है, my order या ऑर्डर वाला ऑप्शन पे। तो यहाँ पर ऊपर में देख सकते हैं my order लिख के आया। तो यहाँ पर आपको जो भी प्रोडक्ट ऑनलाइन किए हैं वो सारा कुछ यहाँ पर दिख जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पर जैसे कि बहुत सारा प्रोडक्ट ऑनलाइन करके रखे हैं तो उसमें से किसी एक प्रोडक्ट पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे कि ऊपर में एक वाला क्लिक कर दिया, उसके बाद आपको उसी प्रकार से क्लिक करना है और यहाँ पर नीड हेल्प का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। और जितना भी प्रोडक्ट आप ऑनलाइन कीजिएगा सबके नीचे आपको नीड हेल्प का ऑप्शन मिलेगा, तो नीड हेल्प वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से लिख के आ जाएगा। यहाँ पर लिख के आ जाएगा hi the Flipkart support assistant again. उसके बाद नीचे में कुछ इस प्रकार से आप लोगों को लिख के आएगा। तो यहाँ पर मोर ऑप्शन का आपको ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद समथिंग एल्स का ऑप्शन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ लिख के आपको सेंड करना है। तो लिख के सेंड करना है आप लोगों को customer care number. तो यहाँ पर आपको customer care number लिख के सेंड करना है। इस प्रकार से आप लोगों को customer care number लिखने के बाद आपको यहाँ पर सेंड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेंड वाला ऑप्शन पे क्लिक करिएगा तो फिर से आपको वही ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर मोर वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर समथिंग एल्स पर क्लिक करना है और फिर से यहाँ पर आपको जो है customer care number लिख के यहाँ पर सेंड कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर बता रहा हूँ सेम उसी प्रकार से आप लोगों को करते जाना है। मोर वाला ऑप्शन पे और समथिंग एल्स पे क्लिक करिएगा और यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर customer care number लिख के यहाँ पर सेंड करते जाना है। तो यहाँ पर आपको जो है रिक्वेस्ट कॉल का ऑप्शन आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं तीन बार चार बार यहाँ पर मैं जो है सेंड किया तब जाकर हमको यहाँ पर मिला रिक्वेस्ट कॉल का ऑप्शन। आपको ये इसी प्रकार से करना है। जब जब तक यहाँ पर रिक्वेस्ट कॉल का ऑप्शन नहीं आता है जब तक आपको customer care number लिख के सेंड करते रहना है। उसके बाद रिक्वेस्ट कॉल वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे में आपको देखने के लिए मिलेगा यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करने का कि आप हिंदी, इंग्लिश, बंगाली या जो भी भाषा में आप बात करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर जैसे कि क्लिक करना है। जैसे हिंदी में बात करना चाहता हूँ तो हिंदी पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद हमको जो है यहाँ पर मोबाइल नंबर दिखाई देगा और यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर दिखाई नहीं देता है तो आपको यहाँ पर एक नंबर टाइप करके इसको सेंड कर देना है, जैसे कि जिसपे कि आपका बैलेंस हो, रिचार्ज हो, क्योंकि आज के डेट में रिचार्ज नहीं होता है तो कॉल भी नहीं आता है। तो हमारा जो भी नंबर यहाँ पर जैसे कि ऊपर में डाला हुआ है इसी पे मैं बात करना चाहता हूँ, इसी नंबर पे हमको जैसे कि कॉल चाहिए तो हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर दो मिनट का टाइम लेगा और जैसे कि आप लोग ऊपर में लाइव देखेंगे कि हमको यहाँ पर दो मिनट के अंदर ही कॉल आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर ज़्यादा समय नहीं लगता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कॉल आ चुका है और यहाँ पर से मैं कॉल उठाता हूँ और यहाँ पर जैसे कि आप लोगों के सामने देख सकते हैं। हेलो
गुड मॉर्निंग, मैं फ़रज़ाना बात कर रही हूँ Flipkart से। बताइए आपकी मैं किस प्रकार से सहायता कर सकती हूँ? हमने हाल ही में कॉल मी बैक का रिक्वेस्ट रेज़ किया था, तो क्या ये सही समय रहेगा आपसे बात करने के लिए?
जी, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि Flipkart customer care से यहाँ पर जो है एक मैडम बात कर रहे हैं। तो इस प्रकार से आप लोग जो है Flipkart customer care से आसानी से बात कर पाएंगे और यहाँ पर किसी प्रकार का आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। ओनली दो सेकंड के अंदर, दो मिनट के अंदर यहाँ पर कॉल आपको आ जाएगा आपके नंबर पे, जो आप वहाँ पर नंबर दीजिएगा। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट जरूर बताइएगा और आपको इसके रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन, कोई प्रॉब्लम होगा तो हमें को इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और कॉमेंट बॉक्स में आप लोग लिख के हमको जो है बता सकते हैं, मैं आपका हेल्प कर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत फ्रेंड्स।